जेन दोस्तों बात करने वाले हैं SLC GD Constable 2018 के बारे में तो यहाँ पर आप सभी के लिए बहुत बड़ी जानकारी निकल के आ रही है कि आप सभी के लेटर आने लगे हैं और काफी जो लेटर है वो निकल के आ रहे हैं RME के रिजेक्शन लेटर जियां जिल लोगों ने RME के ल जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे हैं तो चलिए चलते हैं टॉपिक की जर्व यहाँ पर बात कर लेते हैं कि यहाँ पर काफी लोगों के लेटर आ रहे हैं सभी के पास तो आखिर वो लेटर किसी चीज क्या रहे हैं और RME में रिजेक्ट क्यों किया जा रहा है बिना RME में बुला ही रिजेक्ट कर दिया तो उसका रीजन क्या है उससे कैसे बचा जा सकता है या अभी आगे हम क्या कर सकते हैं तो पूरी जानकारी आप सभी को यहाँ पर हमें बताने वाला हूँ तो यहाँ पर सभी को पहले मैं दिखा देता हूँ कि 28 फरवरी को एक नोटिस की दी गई है और यहाँ पर बताया गया है rejection slip appeal against medical unfitness of constable gd exam 2018 तो यहाँ पर बताया गया है कि जो against medical unfitness के लिए जो appeal की गई थी वो यहाँ पर reject कर दी गई अब reject क्यों की गई इसके बारे में एक बार देख लेते हैं और क्या reason है तो यहाँ पर देखेंगे नमबर वन पर refer your appeal dated 3 February 2020 तो 3 February 2020 को refer की गई थी इन्हों ने appeal की थी कि हमारा जो medical है उसमें कुछ जो हम unfit किये गए जो हमें point दिये गए हैं वो हमारे सही हैं उसके लिए उन्होंने यहाँ पर appeal दी थी तो appeal के बारे में यहाँ पर बात करें तो second number पर यहाँ पर point दिया गया है it is intimated that your appeal for review medical examination against medical unfitness has been rejected due to following reason तो यहाँ पर बताया गया है कि किन कारणों से जो आपकी appeal है उसे reject कर दिया गया तो यहाँ पर देखेंगे number A पर लिखा हुआ है cause of rejection number to during DME has been confirmed by the concert specialist as certified in form number 3 तो अब देखिए मैं आप सभी को बता दू जब आपका DME हुआ था यानि जब आपका medical करवाया गया था तो medical के time आप सभी को कुछ न कुछ पॉइंट दिया गया था जब यह आपको Remedical मिला था तो आप सभी से बोला गया था कि आप किसी भी specialist doctor से इसके बारे में लिखवा के दीजिए कि आपको ऐसी कोई भी समस्चा नहीं है आपको किसी भी government doctor से यह लिखवा के देना था और वहाँ पे बीजना था बसरते वो उस department का यानि उस चीज़ के बारे में उस रोक के बारे में वो बिसेसक जो होना चाहिए उसी doctor से आपको लिखवाना था अभी यहाँ पे हम बात करें तो ऐसे बहुत सारे अब बढ़ती हैं उन्होंने क्या किया है कि doctor के पास गए वहाँ पे consult किया और उन्होंने का कि बनलब उन्होंने कुछ खास बात ही नहीं की उन्होंने जो लिखके दिया वो उन्होंने वहाँ पे बेज दिया तो यहां पे clear लिखा हुआ है कि जो आपको cause दिया गया था number two during DME यानि DME के दौरान has been confirmed by concern तो यानि जो समंदित space list है उसने confirm कर दिया है कि आपको उसकी problem है इसलिए आपकी जो appeal है उसे cancel किया जाता है अब देखें यहां पे बात कर लेते हैं कि ऐसा किन किन लोगों के साथ हो सकता है और इसका alternate option हो सकता है तो देखें मैं आप सभी को बता दूँ बहुत सारे लोग ये भी जानना चाते हैं कि DME कब से, सॉरी, RME कब से होगा यानि Remedical Examination कब से होगा उसके बारे मैं मैंने आप सभी को वीडियो बना के बता दिया था फिर भी बहुत सारे लोगों वो फेक लगा तो उसका तो कोई नहीं लेकिन मैं आप सभी को एक और प्रूफ दे दूँगा लिंक आएगी, सब से उपर वाली लिंक पर क्लिक करना है उसके बाद आपके सामने एक website open होके आएगी जैसा कि आप देख सकते हैं याप आपको सभी सरकारी विवाओं की जानकरी मिल जाएगी, लेकिन अगर आप किसी भी particular एक विवाओं की जानकरी चाते हैं तो search button देगी है, search button पर click करें और search button पर click करने के बाद जिसके बारे में आप जानकरी चाते हैं जैसे sscgd के बारे में हम यहाँ पर search कर लेते हैं तो sscgd आपको type करना है और sscgd type करने के बाद आपको side button में जो search button है उसे click करने क्लिक करने के बाद SSCGD से जोड़ी हर एक जनकरी आप सभी को मिल जाएगी तो यहाँ पर अगर आप और कोई जनकरी पाना चाते हैं जो आपको सबसे पहले मिलती रहे उसके लिए साइड में एक बेल बटन दी कही है उस बेल आइकन को क्लिक कर लें यहाँ उन्हें उस चीज के बारे में जनकरी नहीं थी इसलिए उन्होंने बेज दिया अभी जब आप अपना कोई भी अपील वाला लेटर वहाँ पे बेजेंगे तो वो बारी की से उस चीज को चेक करते हैं बिल्कुल सही तरीके से है या नहीं अगर आपने गलत फॉर्मेट या किसी भी तरीके से अगर गलत तरीके से अगर आपने अपील करने की कोसिस की और वहाँ पे वो लेटर बेजा है तो वह वहाँ पे कैंसल कर देंगे अब देखिए अगर आपके सारे point ठीक हैं अगर आपने सरकारी hospital से उसे लिखवा के बेजा है और doctor ने clear लिख दिया है कि जो point आपने दिया है जैसे कि मान के चल लेते हैं कि किसी को भी कोई भी कान का छेद बताया है कि मान लिजे कि कान में आपके कुछ problem है लेकिन अगर आप ER specialist के पास यानी ENT specialist के पास जाते हैं और वहाँ पे अपना check-up बगरा करवाते हैं और वहाँ के बाद जो doctor है आपको government doctor वो certified करके दे देता है कि आपको ऐसी भी किसी भी विमारी से आप ग्रशित नहीं है यानी ऐसी कोई भी आपको दिक्कत नहीं है तो उसक लिए आप एकदम perfect हैं यानी आपका जो RME का admit card होगा वो आ जाएगा लेकिन इसी condition में अगर आपने doctor से लिखवाया होगा अगर उसने proper तरीके से नहीं लिखा होगा तो आपके सामने समस्या हो सकती है क्योंकि यहाँ पे clear लिखा हुआ है concerned specialist तो यहाँ पे जो certificate लगाया गय कि आपका जो admit card होगा आपका आएगा बिलकुल भी आपका admit card आने वाला नहीं है reject कर दिया जाएगा इस बात को ध्यान रखिएगा इसका बहुत बड़ा benefit उन अभ्यरतियों को मिलेगा जो DME में ground fit हो चुके हैं अगर आपने इस चीज में कोई सावधानी नहीं बढ़ती है और RME का जो option है फिलाल अभी आपने उसे use कर लिया है RME में अगर आप reject हो जाते हैं अगर आपको rejection आ जाता है तो आप उसके खिलाब कोई भी अपीलिया किसी भी तरीके से कोई भी का रवाई नहीं कर सकते हैं तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा अगर आपने कोई भी चोटी सी भी गलती किये तो आपको यहाँ पर rejection मिल सकता है जिसके बाद आप कहीं पर भी जाके कोई भी अपीलिया कुछ भी इसके खिलाब नहीं कर पाएंगे यानि clear तोर पे आपको इसमें असफल माना जाएगा और गोसित कर दिया जाएगा कि आप बिलकुल fail है आप आय आप पास हो जाएंगे मैंने जैसे कि अभी आपको बताया www.study4dreams.in पर जाके जरूर बिजट करिएगा वहाँ पर मैंने आप सभी को बहुत जरूरी जान करी दिये जो कि आप सभी को जान लेनी चाहिए अगर वहाँ पर कोई भी अगर आपको दिक्कत हो तो वहाँ पर आप मुझे कमेंट करके बतायेगा वहाँ पर सभी चितने वर कमेंट होंगे सभी के रिप्लाई आप सभी को मिल जाएंगे तो फिर दोबारा से बता रहूं www.study4dreams.in गूगल में जाहिएगा सर्च करने ना आप सभी को सबसे ओपर मिल जाएगा वहाँ पर जाके ऐसा सी जीडी कॉंस्टेबल के अगर कोई जानकरी होती है तो सबसे पहले वहाँ पर आप सभी को मिलती रहती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो सीरें सिंगनेचर है और उनकी यहाँ पर सड़ी वो मौर बगेरा हैं वो सारी जानकरी लगी हुई है यानि एकदम ऑफिसिय प्रॉलम है तो आप पूछ सकते हैं अगर आपका भी पास अगर ऐसी कोई रिजेक्शन स्लिप आई है या अगर आपके पास कोई भी ऐसा लेटर वगेरा है तो प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताएं और कोसिस करेंगे या कि आपकी जो प्रॉलम हो उसका कोई सॉलिशन ढूंड निकालें तो दोस्तों फ्लाल के लिए इस वीडियो में पास इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में अच्छी सी इंफॉर्मिशन के साथ सो थैंक यू फूर वाचिंग जैहिंच जैवारत झालें जैवारत झाल झाल झाल